हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं लोकतंत्र के विभिन्न मॉडल क्या होते हैं। इससे पहले हम लोग अलग तरह के वीडियो हम लोगों ने बनाया हुआ लोकतंत्र के बारे में, आप लोग उसको जाकर भी देख सकते हैं। और आज की वीडियो में हम लोग लोकतंत्र के विभिन्न मॉडलों के बारे में चर्चा करेंगे। मॉडलों को चर्चा करने से पहले मैं आपको बता दूं कि लोकतंत्र होता क्या होता है। तो लोकतांत्रिक सरकार वैसी सरकारें होती है जो आम जनता वोट देकर चुनती है। ठीक है, आम जनता वोट देकर सरकार को चुनती है और सरकार का भी कर्तव्य होता है कि वो लोगों के लिए ही काम करे, यानी कि अगले पाँच साल तक के लिए सरकारें लोगों के लिए काम करेगी। अगर वो अच्छे काम करेगी तो सरकार उसे अगल, अगली बार भी चुनाव जिता सकता है या फिर जनता उसे उसका कुर्सी से हटा भी सकता है। तो यानी कि यह चीज़ सरकार होती है, ये जो प्रक्रिया होती है वोट देकर सरकार बनाने की, इसे ही लोकतांत्रिक सरकार कहा जाता है। और इसको लेकर अलग-अलग मॉडल भी दिया गया है। ठीक है, तो हम लोग उस मॉडल पर आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग पहला लोकतंत्र का मॉडल को देखते हैं, लोकतंत्र का प्रतिनिधि मॉडल। लोकतंत्र का प्रतिनिधि मॉडल में क्या होता है कि प्रतिनिधि होता है लोकतंत्र में लोगों का प्रतिनिधि, जो लोग चुनकर जिसको भेजते हैं, जिस नेता को, उस नेता को प्रतिनिधि कहा जाता है। ठीक है, लोकतंत्र का प्रतिनिधि मॉडल शासन का एक रूप है जिसमें नागरिक अपनी ओर से निर्णय लेने के लिए प्रतिनिधियों का चुनाव करती है। यानी कि नागरिक क्या करते हैं, वोट देकर नेता चुनते हैं, वो नेता को प्रतिनिधि करते हैं, क्योंकि वही जो नेता होता है जो आम जनता की जो समस्याएं हैं वो वही नेता ऊपर तक पहुंचाता है ताकि लोगों का भलाई हो सके। तो ये जो प्रतिनिधि होता है, ये निर्वाचित प्रतिनिधि एक विधायी निकाय जैसे कि संसद या कांग्रेस का गठन करते हैं, जो कि कानून बनाने और पारित करने के लिए जिम्मेदार होते हैं। और यह प्रतिनिधि होते हैं वो लोगों के लोगों के समस्याओं को लेकर अलग अलग के नियम कानून भी बना सकते हैं। ठीक है, और क्या होता है, जो प्रतिनिधि नागरिकों के प्रति जवाबदेही होते हैं और स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव के माध्यम से चुने जाते हैं, क्योंकि नेता जो होते हैं वो आम नागरिक द्वारा ही वोट देकर चुने जाते हैं और वो भी स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव में। ऐसा नहीं कि किसी भी तरह का पैसा या घपला करके चुनाव जीता जाए, ये इस तरह का चीज़ें नहीं होती है। लोकतंत्र का यह मॉडल नागरिकों को अपने प्रतिनिधियों को चुनने में अपनी बात कहने का अधिकार देकर व्यापक भागीदारी का अनुमति देता है। यानी कि एक तरीका से लोकतांत्रिक सरकार में क्या होता है कि हर आदमी को वोट देने का अधिकार होता है और वो अपने मन पसंद सरकार बनवा सकता है, मनपसंद कैंडिडेट को वोट देता है और चुनता है। इसमें किसी भी तरह की लोभ नहीं दिया जाता है।
और यह जांच और संतुलन की एक प्रणाली प्रदान करता है। ठीक है, तो पहला मॉडल हम लोगों ने देख लिया। उसके बाद लोकतंत्र का दूसरा मॉडल जो देखने वाले हैं वो है लोकतंत्र का सहभागी मॉडल। सहभागी से समझ में आता है सभी का भागीदारी, यानी कि आम जनता के सरकार के निर्णय में जब आम जनता का भी भागीदारी होता है, आम जनता का भी राय लिया जाता है, तो वो होता है सहभागी मॉडल। तो ये क्या होता है, यह नीति निर्माण, कार्यान्वयन और मूल्यांकन में नागरिकों की प्रत्यक्ष भागीदारी को बढ़ावा देता है। यानी कि देश का लेकर कोई भी नीति बनाया जाता है, है ना, मूल्यांकन किया जाता है, उसमें आम जनता का भी राय मशवरा लिया जाता है। ठीक है, नागरिक सार्वजनिक चर्चा में योगदान दे सकते हैं और अपनी राय व्यक्त कर सकते हैं और तथा समाधान प्रस्तावित कर सकते हैं। कोई भी समस्या होता है तो उस समस्याओं में आम जनता को भी राय लिया जाता है और आम जनता से भी उसका फीडबैक लिया जाता है कि ऐसा क्या करे कि इस प्रॉब्लम का हल हो सके, तो आम जनता का भी इसमें राय को भी महत्व दिया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं कि यह मॉडल स्थानीय मुद्दों के समाधान के लिए जमीनी स्तर की पहल, सामुदायिक संगठनों और नागरिक सहभागिता को प्रोत्साहित करता है। क्योंकि हमने पहले बताया कि इसमें अगर नॉर्मल आदमी, एक आम जनता अपनी राय रखता है तो ये क्या होता है, कोई स्थानीय समस्या को लेकर ही ज़्यादा बातें हो सकती है। कोई भी अपना आस पड़ोस का कोई भी समस्या होता है तो उसमें क्या होता है, वहाँ का रहने वाले लोगों की राय लेकर उसका सही सॉल्यूशन निकाला जाता है। इसका उद्देश्य होशिया पर पड़े समूहों को सशक्त बनाना, उनकी आवाज़ को सुनना और उनकी आवश्यकताओं को पूरा करना है। यानी कि इसमें क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि सारे चीज़ निर्णय नेता ही लेते हैं, आम जनता का तो कोई पूछा ही नहीं होता है। तो इसमें क्या हुआ कि इस मॉडल में नेता के साथ साथ आम जनता का भी राय लिया जाता है, ताकि आम जनता अपनी परेशानी को सही तरीके से व्यक्त कर सके और उसी अनुसार नेता लोग आगे की कार्रवाई कर सके। सहभागी लोकतंत्र निर्णय लेने की प्रक्रिया में पारदर्शी, खुली बातचीत और समावेशिता पर जोर देता है। तो इसमें क्या होता है कि पारदर्शी होता है, कोई भी निर्णय होता है सभी लोगों को पता होता है। पारदर्शी का मतलब होता है सभी को पता होना। उसके बाद ये बात खुली बातचीत होता है, सभी लोगों को क्या निर्णय हुआ, क्या राय हुआ, क्या मीटिंग हुआ, क्योंकि सब लोग शामिल होते हैं इसमें तो सभी को पता रहता है, तो सभी का भा-, भागीदारी भी इसमें होता है। इसका उद्देश्य सामूहिक कल्याण के प्रति नागरिक स्वामित्व और जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा देना होता है। यानी कि जब ये, जब इसमें राय लिया जाता है तो सभी लोगों को अपने क्षेत्र का समस्याओं के बारे में पता है होता है और सभी लोग एक तरीके से जिम्मेदार होते हैं एक सही प्लान बनाने में। अगला हमारा मॉडल है लोकतंत्र का विचार विमर्श मॉडल। इसके नाम से ही समझ में आता है कि विचार विमर्श होता है। कोई भी, अ, कोई भी नीति बनाया जाता है, कोई भी प्लान बनाया जाता है, कोई भी उद्देश्य को पूरा करना होता है तो उसमें सबसे पहले विचार विमर्श किया जाता है। इसमें हर तरह के लोगों को बैठकर सलाह मशवरा करते हैं। तो विचार विमर्शात्मक लोकतंत्र मॉडल लोकतंत्र के उन मॉडलों में से एक है जो तर्कपूर्ण और सूचित सार्वजनिक विचार विमर्श पर केंद्रित होता है। सबसे ज़्यादा सार्वजनिक विचार विमर्श होता है, यानी कि इसमें विचार विमर्श सही तरीका से हर तरह के जो उस फील्ड के लोग होते हैं उससे विचार विमर्श किया जाता है, राय लिया जाता है, ठीक है। दूसरा है, यह नागरिकों के बीच समावेशी और सम्मानजनक संवाद के महत्व पर जोर देता है और इसमें भी क्या होता है, हर नागरिकों को से राय लिया जाता है, ठीक है। तो जब राय लिया जाता है तो उसके भी बात को भी वैल्यू दिया जा रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं, नागरिक सामूहिक निर्णय तक पहुंचने के लिए तर्कसंगत विचार विमर्श में संलग्न होते हैं। किसी भी टॉपिक पर जब नीति बनानी होती है तो सभी लोग तर्कपूर्वक रूप में हर उसके जो आ, लाभ हानि को देखकर सही निर्णय लेते हैं और सभी लोग अपनी राय रखते हैं। यह खुलापन होता है, खुला मॉडल होता है, आलोचनात्मक सोच और विविध दृष्टिकोणों के आदान प्रदान का महत्व देता है। क्योंकि हर तरह का जब विचार विमर्श होता है तो कोई उसका अच्छाई गिनाता है तो कोई उसका बुराइयाँ गिनाता है, यानी कि आलोचना भी होता है, खुलापन होता है, यानी कि सब लोगों को इसके बारे में पता होता है कि समझ में सबको आ रहा है कि किस चीज़ पर बात हो रही है। विचार विमर्शात्मक लोकतंत्र का उद्देश्य एक विचार विमर्शात्मक स्थान का निर्माण करना है जहां नागरिक निर्णय लेने में भाग ले सके। इसमें क्या होता है, एक एक जगह में बैठक किया जाता है, एक स्थान होता है जहाँ पर बैठक किया जाता है और उसमें हर तरह के लोगों को उस फील्ड से रिलेटेड जो लोग होते हैं, ऑफिसर होते हैं, नेता होते हैं, सबको बुलाकर उससे विचार विमर्श किया जाता है। आगे देखिए, निष्पक्षता, समानता और सामान्य भलाई की खोज के सिद्धांत सार्वजनिक विचार विमर्श का मार्गदर्शन करते हैं। क्योंकि सार्वजनिक विचार विमर्श में सभी तरह के लोग अपनी राय रखते हैं तो इसमें ज़्यादा क्या होता है, लोगों का भलाई ज़्यादा होता है। लोग अपने जब समस्याएं रखते हैं तो सरकार भी समस्या का अनुसार ही काम करती है, यानी कि एक तरीके से जनता का भागीदारी भी है और उसमें जनता का फायदा भी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमने लोकतंत्र के तीन मॉडलों पर विस्तार से चर्चा किया है। उम्मीद है आप लोग को सारा चीज़ क्लियर समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं हम लोग तब तक एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक को।